नमस्कार, InKhabar में आपका स्वागत है। अयोध्या में राम मंदिर का नींव पूजन सकुशल संपन्न हो गया। आज की तारीख इतिहास में दर्ज हो गई। पूरे देश ने नहीं, पूरी दुनिया ने देखा किस तरीके से अयोध्या को सजाया गया था। पाँच सदियों का सपना पूरा हुआ। इस सपने को पूरा करने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यजमान बने। लेकिन जैसा कि आप जानते हैं कि अपने देश में कुछ संस्कृति है और परंपराएँ हैं जो पूजन में पूरा करनी होती है यजमान को। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस पूजन में औपचारिकता पूरी करने के लिए कुछ चीज़ अपने साथ लेकर के गए थे, लेकिन वो गलती से गाड़ी में ही उसे भूल गए। अचानक जब वो पूजन स्थल पर पहुँचे तब उन्हें याद आया कि दिल्ली से वो कुछ खास लेकर के आए हैं इस पूजा कार्यक्रम के लिए। फिर वो वापस लौटे, गेट तक गए, किसी को दौड़ाया गया, गाड़ी से वो लेकर के वापस आया। जानते हैं वो क्या चीज़ थी, क्या लेके गए थे प्रधानमंत्री रामलला के दरबार में? तो जो भूमि पूजन, नींव पूजन कराने वाले आचार्य दुर्गा गौतम हैं, उनके मुताबिक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नींव की पूजा के वक्त चांदी का कुंभ कलश लेकर के गए थे और इसको वो नींव में जो है रखना चाहते थे, लेकिन गाड़ी में भूल गए और उसी को वापस लेने के लिए लौटे थे। इस तरीके से प्रधानमंत्री ने एक साथ तीन रिकॉर्ड बनाए हैं। वो श्री राम जन्मभूमि जाने वाले प्रथम प्रधानमंत्री बने। ये देश में पहला मौका था जब प्रधानमंत्री ने अयोध्या के हनुमानगढ़ी के दर्शन किए, यानी कि राम जन्मभूमि पे जाने वाले पहले प्रधानमंत्री, हनुमानगढ़ी में जा कर के प्रार्थना करने वाले और इसके बाद देश की सांस्कृतिक धरोहर के संरक्षण के प्रतीक किसी मंदिर के शुभारंभ कार्यक्रम में हिस्सा लेने वाले पहले प्रधानमंत्री बन गए हैं। अब आप ये भी जानना चाहेंगे कि और जो वहाँ पे विशिष्ट अतिथि मौजूद थे, जैसे कि सीएम योगी, संघ प्रमुख मोहन भागवत, राज्यपाल आनंदीबेन पटेल, उन्होंने वहाँ पे क्या भेंट किया, क्या पूजा के समय, नींव पूजन के समय वहाँ पे छोड़ा। तो आचार्य दुर्गा गौतम के मुताबिक इन तीनों ने एक एक स्वर्ण सिक्का भूमि पूजन के समय वहाँ पे छोड़ा और प्रधानमंत्री ने वो चांदी का कुंभ कलश जो स्पेशली बनवा करके ले गए थे उसको वहाँ पे छोड़ा। आपने ध्यान दिया होगा जिस समय आचार्य पूजा करा रहे थे दुर्गा गौतम, उस समय दो बार उन्होंने ऐसा स्पेशल यजमान मिलने और ऐसा ऐतिहासिक अवसर आने की बात कही। साथ में ये भी कहा कि ऐसा अवसर मिलता नहीं है, यजमान को दक्षिणा देनी होती है। आज भारत के लिए ऐतिहासिक दिन है, बहुत कुछ मिला है लेकिन बहुत कुछ की ज़रूरत है। दो बार जिक्र करते रहे प्रधानमंत्री, उनकी बात सुनते रहे। अब इसके पीछे वो क्या मांगना चाहते थे, उनकी क्या भावनाएं थी, उसको जरा समझिए।
जिस समय पुरोहित ने कहा कि किसी भी यज्ञ में दक्षिणा महत्वपूर्ण होती है, दक्षिणा तो आज इतनी दे दी गई है कि अरबों अरबों का आशीर्वाद प्राप्त हो रहा है, भारत तो हमारा है ही, उससे ऊपर और कुछ दें। कुछ समस्याएं हैं, उन समस्याओं को दूर करने का संकल्प तो लिए हुए हैं, पाँच अगस्त में कुछ और जुड़ जाए तो भगवान की कृपा होगी। जिस समय वो ये बात बोल रहे थे, प्रधानमंत्री चुपचाप सुन रहे थे, लेकिन पुरोहित का क्या आशय था और प्रधानमंत्री ने उसे किस रूप में स्वीकार किया, वो क्या मांगना मांग रहे थे और उसमें मंदिर के लिए या देश के लिए उसमें क्या ऐड ऑन करना चाहते थे, ये उन्होंने नहीं खोला। लेकिन दो बार उन्होंने इस चीज़ को बार बार बोला कि न तो ऐसा यजमान मिलेगा, न ये ऐतिहासिक अवसर, अरबों का आशीर्वाद प्राप्त हो रहा है, लेकिन अभी और कुछ करने की ज़रूरत है, बहुत सारी समस्याएं हैं। तो प्रधानमंत्री ने उसी भाव में लिया होगा। निश्चित रूप से देश में बहुत सारी समस्याएं हैं, निश्चित रूप से राम जन्मभूमि जैसी आ, जो आज परिस्थिति पैदा हुई है, बहुत सारी जगहों के लिए लोगों ने अभी भी अपेक्षाएं रखी हुई है। तो ये तो जाने पंडित या और यजमान, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो अपनी तरफ से कलश लेकर के गए थे, वो वहाँ पे उन्होंने रामलला के दरबार में नींव पूजन में भेंट कर दिया। तो आप ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए हमारा digital channel InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना।